Hello guys and welcome to my YouTube channel technical Uttar Pradesh. दोस्तों आज के video में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप लोग अपने realme c35 के फ़ोन में नोटिफिकेशन को ऑन और ऑफ कैसे करेंगे। चाहे लॉक स्क्रीन की नोटिफिकेशन हो या किसी एप्लीकेशन की नोटिफिकेशन हो या होम स्क्रीन की नोटिफिकेशन हो, आप लोग ऑन ऑफ कैसे करेंगे। सबसे पहले सेटिंग को ओपन करेंगे, नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आप लोगों को यहाँ पर कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे मैनेज नोटिफिकेशन का ऑप्शन, इस पर क्लिक करना है। मैनेज नोटिफिकेशन के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं सबसे पहला ऑप्शन है lock screen notification, इस पर क्लिक करेंगे। अगर आप लोग चाहते हैं लॉक स्क्रीन पर कोई भी नोटिफिकेशन नहीं दिखाई दे तो यहाँ पे do not show show का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर दीजिए। जब आपका फ़ोन लॉक रहेगा तो वहाँ पे आपको कोई भी नोटिफिकेशन देखने को नहीं मिलेगी। अब इसके बाद यहाँ पे देखेंगे सभी एप्लीकेशन आप लोगों को दिखाई देते हैं। जिस भी एप्लीकेशन की अगर आप लोग नोटिफिकेशन बंद करना चाहते हैं यहाँ से कर सकते हैं। अगर चाहते हैं आप लोग फेसबुक से कोई भी नोटिफिकेशन हमको ना दिखाई देते यहाँ से ऑफ कर दीजिए। अगर जिस भी एप्लीकेशन की आप लोग चाहते हैं उस एप्लीकेशन की आपको नोटिफिकेशन नहीं दिखनी चाहिए तो यहाँ से आप लोग उसको बंद कर सकते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं तमाम एप्लीकेशन है, सभी नोटिफिकेशन मैनेज आप लोग कर सकते हैं, चाहे वो होम स्क्रीन के लिए हो या लॉक स्क्रीन के लिए हो। तो दोस्तों अगर आपको video पसंद आए तो video को लाइक ज़रूर करिए एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। एंड अगर आपका कोई क्वेश्चन हो कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन पूछ सकते हैं।